हेलो फ्रेंड्स, आज रीट के बारे में आज के पत्रिका पेपर में न्यूज आई है कि इस साल रीट के माध्यम से बम्पर भर्ती होगी। पच्चीस हज़ार से अधिक शिक्षकों की होगी भर्ती और यह आंकड़ा चालीस हज़ार तक जा सकता है। अध्यापक बनने का सपना संजोए प्रदेश के युवाओं के लिए नया साल भरपूर सौगात लेकर आएगा। अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट के माध्यम से अगले साल प्रदेश में बम्पर भर्ती होगी। शिक्षा विभाग ने फिलहाल पच्चीस हज़ार अध्यापकों की भर्ती की स्वीकृति जारी की है। अलबत्ता परीक्षा होते होते यह आंकड़ा चालीस हज़ार तक पहुंच सकता है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड Rajasthan की ओर से फरवरी दो हज़ार अठारह में रीट आयोजित की जानी है। इसके लिए अधिसूचना एक दो दिन में जारी होने की संभावना है। प्रदेश में रीट का आयोजन लगभग दो वर्ष बाद होने जा रहा है। दो वर्ष बाद हो रही अध्यापक भर्ती को देखते हुए नियुक्तियों का आंकड़ा भी पिछली बार की तुलना में दोगुना कर दिया गया है। पिछली बार पंद्रह हज़ार अध्यापकों की भर्ती के लिए सात फरवरी दो हज़ार सोलह को रीट ली गई थी। इस संबंध में वासुदेव देवनानी का कहना है कि अध्यापक पात्रता परीक्षा के माध्यम से पच्चीस हज़ार अध्यापकों की भर्ती की स्वीकृति दे दी है। अधिसूचना शिक्षा बोर्ड की ओर से शीघ्र जारी कर दी जाएगी। दोनों स्तर के लिए अलग अलग परीक्षा होगी। किस स्तर पर कितने पद भर्ती होगी यह भी जल्दी तय कर लिया जाएगा। तो पच्चीस हज़ार से अधिक शिक्षकों की भर्ती होगी अब इस बार रीट में और इसकी एग्ज़ाम डेट सुनिश्चित की गई है ग्यारह फरवरी दो हज़ार सत्रह। और किस किस सब्जेक्ट में कितने कितनी पोस्ट होगी इसके बारे में न्यूज़ आएगी तो हम आपको बता देंगे। Thank you.